Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ग्राफिक्स के बारे में बात करते हैं। इस बाइक में दोस्तों आपको दो कलर्स में ग्राफिक्स मिलता है, मैट ब्लैक और रेड कलर कॉम्बिनेशन में। और मीटर कंसोल के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों आपको डिजिटल और एनालॉग का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा। सीट आपको स्प्लिट सीट मिलता है दोस्तों। हेडलाइट आपको हेलोजन में मिल जाता है। एलईडी में अगर कंपनी दे देता तो और भी बढ़िया होता। और दोस्तों ग्राफिक्स के बारे में अगर बात करें तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा ग्राफिक्स दिया है। और दोस्तों पहले Pulsar का जो लोगो मिलता था और अभी का जो Pulsar का लोगो मिलता है काफ़ी डिफरेंट है। दोस्तों कंपनी ने काफ़ी बढ़िया कलर का यूज़ किया है। मैट ब्लैक के साथ शाइनी ब्लैक मिलता है एंड शाइनी रेड कलर मिलता है। थ्री कलर का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। दोस्तों टैंक दोस्तों टैंक काउल में भी आपको मैट ब्लैक के साथ रेड और कार्बन कार्बन फाइबर का स्टिकर मिल जाता है। फ्रंट फ्रंट में दोस्तों कार्बन फिनिश के साथ रेड कलर मिलता है। और साइड पैनल के बारे में अगर बात करें तो आपको कार्बन फाइबर का फिनिश देखने को मिलेगा। साथ में इंजन 178.6 सीसी का देखने को मिल मिलेगा दोस्तों। और टैंक में आपको टैंक पैड मिल जाता है। 180 का जो स्टिकर है आपको ग्रैब हैंडल के पास देखने को मिल जाता है दोस्तों। और ग्रैब हैंडल आपको काफ़ी स्टाइलिश मिल जाता है। सीट आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिल जाता है। रियर साइड में आपको रेड कलर के साथ आपको कार्बन फिनिश मिल जाता है। और ये रहा rear side view. Tail light आपको फुल्ली एलईडी में मिल जाता है दोस्तों। इंडिकेटर आपको हेलोजन में मिल जाता है फ्लेक्सिबिलिटी के साथ। और दोस्तों फ्रंट सस्पेंशन के बारे में अगर बात करें तो काफ़ी अच्छा सस्पेंशन मिल जाता है आपको। और दोस्तों इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है। साथ में आपको 280 mm का डिस्क देखने को मिल जाता है फ्रंट में। और रियर रियर में दोस्तों काफ़ी वाइट टायर देखने को मिल जाता है वन ट्वेंटी बाई एट्टी के साथ। रियर डिस्क आपको दोस्तों टू थर्टी एम एम का मिल जाता है। रियर में आपको नाइट्रोक्स का सस्पेंशन मिल जाता है दोस्तों। आप आप देख सकते हैं इसका जो डिजिटल मीटर है एक साइड में आपको एनालॉग के साथ डिजिटल का कॉम्बिनेशन मिलता है। इंजन काउल से लेकर आपको एलो आपको एलो व्हील में रेड कलर का स्टिकर मिल जाता है। इंजन काउल को देने से दोस्तों इस बाइक में एक स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स लुक आ जाता है। इंजन कट ऑफ सेंसर मिल जाता है इस बाइक में आपको। बाइक देखने में बिल्कुल ट्विन डिस्क 150 जैसा लग रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में pulsar 180 सीसी से लेकर यही कुछ थोड़ी बहुत जानकारी मैंने आप लोगों को दिया। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा दोस्तों। अगर दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो जल्दी से जाके वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप लोगों के लिए और एक अच्छा वीडियो लाऊं। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं और एक वीडियो के साथ। बाय बाय दोस्तों।